डियर स्टूडेंट, जैसा कि आप लोग कमेंट कर रहे थे कि सर कॉलेज अगर हमको मिल गया है तो उसको कैसे चेंज करें, अगर कॉलेज पसंद ना आए तो। देखिए, आप रजिस्ट्रेशन किए, काउंसलिंग किए, काउंसलिंग के बाद आपको कॉलेज अलाट हुआ, कॉलेज में आपने उस कॉलेज के लिए फ़ीस जमा किया, फ़ीस रिसिप्ट लिया, सारा कुछ किया, कॉलेज में गए, एडमिशन भी ले लिए। उसके बाद आप कॉलेज कैसे चेंज करेंगे, आपका विषय, आपका क्वेश्चन यह हो सकता है शायद। तो देखिए, अगर आप फ़ीस जमा कर दिए हैं, ठीक है, उस कॉलेज का, और आप चाहते हैं उस कॉलेज को चेंज करना, तो इसके लिए कोई वो नहीं है कि आपको फ़ीस, फ़ीस वापस मिल जाएगा, ऐसा कोई नियम ही नहीं है। लेकिन एक है, मान लीजिए आप जिस कॉलेज में जाना चाहते हैं, मान लीजिए आप किसी कॉलेज में इस समय एडमिशन ले लिए हैं, आप किसी और कॉलेज में जाना चाहते हैं, तो वो कॉलेज में आपको पहले या तो आपका वहाँ पता होना चाहिए कि वहाँ सीट खाली है कि नहीं, या आपका किसी मतलब व्यवस्था होना चाहिए कि आप वहाँ चले जा सकते हैं, ठीक है, यानी मंजूरी उस कॉलेज को होनी चाहिए। कहने का मतलब ये है कि आपका कोई सोर्स, कोई सुविधा, कोई व्यवस्था होना चाहिए कि आपको कोई उस कॉलेज में ले लेगा, ठीक है, ये पता करना पड़ेगा दूसरे कॉलेज में जिसमें आप जाना चाहते हैं, ठीक है। ऐसा कोई नियम नहीं है कि आप वापस, आप फीस वापस हो जाएगा, आप जाके दूसरे कॉलेज में भी ऐसे काउंसलिंग करा के अगेन आप वहाँ रजिस्ट्रेशन मतलब ये दोबारा रजिस्ट्रेशन करके आप कर सकते हैं, ऐसा कोई नियम नहीं है, ऐसा नहीं होता, तो फीस आपका फंसा ही रह जाएगा, ठीक है। आप ये कर सकते हैं दूसरे कॉलेज में व्यवस्था अपन अपना लगा कर, या तो आप क्या करते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं, यही सुविधा है केवल। क्या कर सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आप अपने कॉलेज पे जाएंगे, अपने एचओडी से संपर्क करेंगे, जिस भी ब्रांच के हों उसके हेड ऑफ डिपार्टमेंट होते हैं। जैसे कि मान लीजिए किसी इलेक्ट्रिकल के, मान लीजिए हम मान लेते हैं, तो इलेक्ट्रिकल के जो हेड होंगे, जो टीचर हेड होते हैं, उन्हें ही हेड ऑफ डिपार्टमेंट यानी एचओडी कहते हैं। जैसा कि आप जान रहे हैं, कई वीडियो में इसको बताया भी हूँ मैं, ठीक है। तो आप उनसे संपर्क करेंगे, उसके बाद प्रिंसिपल की सहमति से, ठीक है, प्रिंसिपल की सहमति से मोहर के द्वारा आपको ट्रांसफ़र किया जाएगा। पूरी अगर सहमति है प्रिंसिपल, आप आग्रह कर सकते हैं, रिक्वेस्ट कर सकते हैं, तो प्रिंसिपल जब मंजूरी दे देगा, और उस कॉलेज में आपका पहले से व्यवस्था होना चाहिए। कहने का मतलब मैं समझ रहे हैं ना आप, उसमें आपका होना चाहिए कि वो भी आपको रिसीव करे, ये जब सेंड करे तो उस वो रिसीव करें, ठीक है। तो आप एक ही होता है सीट ट्रांसफ़र इसे कहते हैं। आप अपना मतलब कॉलेज को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, मतलब आप यहाँ फीस दे दिए, यही फीस वहाँ भी हो जाएगा आपका, और वहाँ आप जाके एडमिशन ले सकते हैं, वहाँ पढ़ सकते हैं। यही केवल एक सुविधा होती है। बाकी आप लोग जानते हैं, कोई और सुविधा हो तो उसके लिए कमेंट करिएगा, मैं उस पर विश्लेषण पुष्टिकरण जरूर करूँगा। चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।